वीगाड प्रिजेंट्स कौन जीत रहा है? को पावर्ड बाई सेंसुडाइन और विमल बोलो जुबां के स्री स्री धनंजे शिंग जी का जो आरोप है निराधार है बिलकुल असत्त है जो कुछ हुआ है उसके बारे मैं बताना चाहूँगा कि कल साड़े आठ बजे साम तक उनके केंदरी कारेले का उदगाचन हमने किया बहुत देर तक हम लोग बैठे रहे प्रेश्ट के लोग भी रहे और प्रेश्ट के सामने हम लोगों ने पूरी मुस्तेदिस इस बात को रखा कि सिरी मती सिरी कला जी का टिकट फाइनल है और जैसा कि कल दिन भर सोशल मीजिया पे और सब जगां अफवा आया रही थी हम लोगों ने उनसे पांच बजे लगभग डेड़ घंटा हम लोगों ने बातचीत किया हमने बल्की कहा कि आप के उपर कहीं किसी प्रकार का दबाव तो नहीं है आप चुनाम में बैश तो नहीं जाएंगे आप अपना परचा वापस तो नहीं लेगे उन्होंने उनकी पतने भी साथ में थी दोनों लोगों ने बच्चों की कसम खाई और कही कि हम किसी भी हालत में पीछे नहीं हटेंगे और चुनाव लड़ेंगे लेकिन कल ही साड़े ग्यारा बजे रात में सिरी धननजे सिंग जी का फोन बोजन समाज पाईटी के मंजल के कौजिनेटर हैं सिरी राम चंदर गोतम जी उनके पास आता है और उन्होंने सूचते ही कहा कि हम चुनाव नहीं लड़ पाएंगे और हम अपना परचा वापस ले लेंगे और हमारे उपर बड़ा प्रेशर है हमारे फादर का प्रेशर है और परिवार के लोगों का प्रेशर है और भी कुछ उन्होंने कहा और फोन काट दिया मुर्शातियों उनके इस बात से साफ साफ जाहिर हो गया कि उनके मन में कहीं ना कहीं ये चल रहा था और कहीं ना कहीं कोई ऐसा प्रेसर था जिसके नाते से उन्होंने रात में इस बात को कहा कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे आप अपना कोई प्रत्यासित खोज लीजिए बहुजर समाज पाइटी ने स्री कला जी का टिकेट फाइनल रखा था उनका फाइनल था और उन्होंने स्वयम मना किया जब उन्होंने मना किया तब हम लोगोंने नया कंजिजेट खोजना सुरू किया जी इसा फिरस वाली है कि कल ही बैंगलावर में एक मीटिंग हुई है जिसमें हमेश शा और रगुराज प्रताप सिंग जो की उत्तरप्रदेश की एक रहता है उनकी मीटिंग हुई है और उसके बाद चर्चा यह हो रही है कि उस मीटिंग में दरंजे सिंग को हुछ चुनाऊं न लड़ने को लेकर कुछ बाते कही गई है भाजपाग्योर से रगुराज प्रताप सिंग को यो बाते कही है और लगातार कार्करता पतारिकवी सब लोग लगे थे और कल साम शाँड़े 8 बजे तक हम लोग उनके निर्वाचन कारियाले का उद्धगाचन कर रहे थे और 14.11 बजे रात में यका यक इस तरह की बात करना तो कहीं न कहीं उधर संकेत देता है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ है आगे की रन्नीती क्या रहीगी सिट को लेकर जिस तरीके से आपने प्रत्याशी घोशित किया है क्या रन्नीती है क्या सीश नितिल के तरफ से आदेश मिला आदर्या बहन कुमारी मायवती जी जो बहुजन समाज पाइटी की राज़्टी अध्यश है हमारी नेता है और उनके आदेश के पालन में हम लोगों ने जो बहुजन समाज पाइटी से सांसद है सिरीज स्याम सिंग आदो जी को हम लोगों ने आज उनका परचा दाखिल कराया और उनका नामांकन कराया और हमें पूरा विश्वास है जिस तरीके से 2011 में बोजन समाज पार्टी से स्याम सिंग यादो जी लोग सभा में पहुंचे थे ठीक उसी तरीके 2024 में भी स्याम सिंग यादो भारी मतों से चुनाव जीतेंगे उनके आरोब ये निराधार है उन्होंने बिना उनके राय मसबरा के स्रीकला जी परत्यासी नहीं बन सकती है वो एक महिला है और उनके कहने पर ही हम लोगोंने मानिया बहेंजी से मुलाकात कराई और मानिया बहेंजी से उन्होंने बड़ा रिक्वेस्ट किया कि हमें चुनाव लडा दीजिए और तब जाकर के उनका टिकेट फाइनल हुआ है सर अभी एक हाली को कुछ दिनों पहले जब टिकेट गुआ उसके बाद धरनजे सिंग को बेल मिली क्या कहीं इसमें कोई किसी तरह की कोई आपस में कोई बात्चीक तो नहीं हुई कि बेल के बदले वो चुनावना लड़े हुना पर नामन का नापिस किया है इस अंदर में मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि ऐसे सब बाते मुझे जानकारी नहीं है